नरेंद्र मोदी जी से अब हम गुहार लगा सकते हैं और किसी से अब हमारी कोई उम्मीद नहीं है। तभी हम भाजपा के कार्यालय के बाहर यहाँ पे बैठे हैं, क्योंकि यहाँ रविंदर रैना जी हैं जो उन्हीं के कार्यकर्ता हैं, उन्होंने ही बोला है, वो मोदी जी के डायरेक्ट यहाँ पे हमारे प्रतिनिधि जो उनके हैं वो यहाँ पे वही हैं। हमारे स्टेट के जो हेड हैं मोदी जी के जो डायरेक्ट कांटेक्ट में है वो वही हैं, तो हम उन्हीं से बात कर सकते हैं। इसीलिए हमने मोदी जी का ये तस्वीर भी अपने हाथ में रखा है, क्योंकि अब हमें इस एडमिनिस्ट्रेशन से कोई कोई भी उम्मीद नहीं है। हमें सिर्फ आश्वासन मिल रहे हैं, हमें कॉन्क्रीट तरीके से कुछ नहीं मिल रहा। हमारे हाथ फिर भी खाली जा रहे हैं। पिछले 300 दिन से हमारे हाथ खाली जा रहे हैं। रोज़ आश्वासन, रोज़ आश्वासन ही मिलता है, कुछ भी हमें मिलता नहीं है प्रॉपर तरीके से। अब हमारा जो दिवाली, हमारा जो महाशिवरात्रि का ये पावन त्यौहार आ रहा है, इतना बड़ा महा त्यौहार आ रहा है, उसके लिए हमारे को प्लीज़ प्लीज़ सैलरीज रिलीज़ कीजिए फ़िलहाल के लिए। हम अपना ये त्यौहार बहुत ही अच्छे से मनाना चाहते हैं, खुशी से मनाना चाहते हैं, हमारे घरों में भी खुशियाँ आएँ। मोदी जी बोलते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, सब कुछ बोलते हैं, तो आपकी बेटियां आपसे गुहार लगा रही है मोदी जी, आपकी बहनें आपसे गुहार लगा रही हैं मोदी जी, तो कृपया करके हमारे घरों में भी उजाला कीजिए। हमारे त्यौहार भी हम अच्छे से मनाना चाहते हैं। वो खुद शिव भक्त हैं इतने बड़े, तो वो शिव, हम भी शिव भक्त हैं, सबसे बड़े शिवाइट्स हैं हम कश्मीरी पंडित, तो हम शिव भक्तों को निराश नहीं करेंगे, ये उम्मीद लेकर आए हैं। और इसीलिए पूरी रात बैठकर हमने यहाँ पे धरना किया है, पूरी रात हम ऐसे ही बैठे हैं। हमारी हालत भी देखिए, हम बहनों की भी हालत देखिए। मोदी सर से भी गुहार है, अगर वो आपके माध्यम से देख रहे होंगे तो कृपा करके हमारी बात सुनिए और हमारी सैलरीज फ़िलहाल के लिए रिलीज़ कीजिए और हमारी सेफ्टी, सिक्योरिटी और हमारे जानों की सुरक्षा के लिए कुछ सोचिए, हमें रिलोकेट कीजिए कुछ टाइम के लिए, जब तक कि यहाँ पे हम सेटल हो जाए, वहाँ पे हालात ठीक ना हो जाए, तब तक हमें यहाँ रिलोकेट कीजिए जम्मू में या कहीं भी जहाँ सेफ़ आपको लगता है। पर कश्मीर इस वक्त हमारे लिए सेफ़ नहीं है, ना ही हम ज्वाइन करने वहाँ जा सकते हैं और ना ही हम वहाँ ड्यूटी रिज्यूम करने जा सकते हैं। ये Modi ji, please please Modi ji, Ravinder Raina ji या इस एडमिनिस्ट्रेशन को भी बताना चाहती हूँ, प्लीज़ प्लीज़ हमारी ये गुहार सुन लीजिए, कोई तो सुने, कोई हमारी फरियाद सुन सुन ले बस।